दोस्तों, मैं लक्ष्मी स्वागत करती हूँ आपके अपने channel my kitchen is yours में। फ्रेंड्स, अगर आपके किचन में चावल बच जाता है तो आपको पता ही है कि आपको क्या क्या dishes बनानी है, लेकिन अगर khichdi बच जाती है तो आप टेंशन में आ जाते हैं कि khichdi बच गई। लेकिन ये वीडियो पूरा देखने के बाद आज के बाद आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगी, क्योंकि khichdi से कितनी यम्मी dishes बनती है ये आपको इस पूरे वीडियो देखने में जरूर पता लगेगा। और khichdi बचने पे आज के बाद आप बिल्कुल टेंशन में भी नहीं आएंगे। तो चलिए आइए देखते हैं कि bachi hui khichdi से कौन-कौन सी dishes बन सकती हैं। चलिए
पहले हम paratha बनाने के लिए आटा लेंगे। ये आटा मेरा 250 ग्राम है करीब। ये मैंने, आप जितना आपको khichdi आपकी बची हो उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं इक्वल मात्रा में। ये मेरी एक कटोरी भर के khichdi बची हुई थी जिसको मैंने आटे में डाल दिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। पहले नमक, नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि khichdi में भी पहले से ही नमक है। और अब हम बाकी के मसाले डालेंगे। ये लाल मिर्च, लाल मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैंने आधी चम्मच सौंफ लिया है। साथ ही इसमें मैं अजवाइन डाल दूंगी आधी चम्मच। अजवाइन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा रहता है इसका। और ये कस्तूरी मेथी है जिसको मैंने घर में ही सुखा लिया था लीफ को तोड़ करके, ये मैं डाल दूंगी। अगर आपके पास फ्रेश धनिया है तो आप उसको भी चॉप करके डाल सकते हैं। कस्तूरी, अब ये जो khichdi है ये ठंडी है तो टाइट भी हो गई है। इन्हें हाथ की सहायता से हम पहले इसको फोड़ लेंगे अच्छे से और फोड़ करके इसको पूरे आटे में पहले अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि आटा और जो khichdi है वो एक साथ एक मिश्रण बन जाए और मसाले भी पूरी तरह से पूरे आटे में मिल जाए। हाथों की ये देखिए, ये मैंने मिला करके, ये मेरे आटे में अभी तक बिल्कुल भी पानी नहीं लगा था। अभी मैंने बस थोड़ा सा पानी हाथ में लिया है, इसीलिए आप पहले आटे में पानी ना डालें, पहले आप मिश्रण को मिला लें और फिर उसके अकॉर्डिंग देखिए आपको कितनी भी, कितनी ज़रूरत है पानी की, उसी हिसाब से पानी डालें। ये, ये मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, परात में डाल दिया ताकि जो आटे में थोड़ी बहुत चिपचिपाहट हो रही है वो सही हो जाए और आपका dough बहुत अच्छा बन जाए। वैसे dough मेरा बहुत ही सॉफ्ट बना हुआ है, आपका भी ऐसे ही बनेगा सॉफ्ट। ये dough प्रॉपर तैयार हो चुका है, एकदम सॉफ्ट बना है।
ये dough मेरा सेट हो गया है। मैंने तवे को भी चढ़ा दिया था गरम करने के लिए। जितनी देर में तवा गरम हुआ उतनी देर में dough सेट हो गया है। अब मैं एक एक करके ये पराठे बेलूँगी। इसके पराठे ना बहुत ही आसानी से बेलते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आती है। इवन जिसे बेलना भी नहीं आता है ना, वो भी बहुत ही आसानी से बेल लेगा, क्योंकि ये बहुत जल्दी बढ़ता है। ये देखिए कितनी जल्दी बढ़ रहा है paratha, क्योंकि khichdi की वजह से आटा ना बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है और इसमें पड़े मसाले बहुत अच्छा फ्लेवर देता है पराठों में। इसी तरह से बेल के मैं सारे पराठे सेक लूँगी। इन पराठों को एक बार आप बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये पराठे। और आपकी बची हुई khichdi जो होती है वो भी बहुत अच्छे से इस्तेमाल हो जाती है। इन्हें फटाफट हम बेल लेंगे, क्योंकि बेलने में बिल्कुल भी कोई तकलीफ़ नहीं होती इसमें। सॉफ्ट dough है इसके। ये पराठे देखिए मेरे कितने अच्छे सिक रहे हैं। अगर आपको सेक के रखने हैं तो आप फटाफट एक आँच में, मीडियम आँच में एक साथ पराठे सेक लें। और अगर कोई खा रहा है तो आप इसको करारे भी कर सकते हैं। ये दोनों तरह से ही टेस्ट इसके बहुत अच्छे लगते हैं। ये पराठे बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी बन के तैयार होते हैं। ये देखिए एक एक करके मैंने अपने ये सारे पराठे सेक लिए हैं। ये लास्ट का एक paratha और रह गया है, मैं इसे आराम से बेल के आपको दिखाती हूँ। ये जितनी जल्दी बिलता है ना ये आटे का paratha, ये उतना ही परफेक्ट बिलता है। मतलब इसका शेप बिल्कुल नहीं खराब होता है इस पराठे का।
ये लीजिए मेरा ये लास्ट का भी paratha सिक के तैयार हो चुका है। ये देखिए सारे paratha मेरे तैयार हैं। अब हम अपनी दूसरी डिश की ओर चलते हैं। ये मैंने khichdi थोड़ी सी ये आधी कटोरी रखी है, इसकी मैं दूसरी डिश बनाऊंगी, जो कि ये भी बहुत ही यम्मी बनेगी और गरम-गरम तो बहुत ही टेस्टी लगती है। ये मैंने एक प्लेट में अनियन को चॉप कर लिया था। आप चाहे तो लंबे-लंबे भी काट सकते हैं या चौकोर छोटे टुकड़ों में। ये मेरे प्याज के पत्ते हैं थोड़े से, ये हरी मिर्च है, ये अदरक को मैंने क्रश कर लिया था, कूट लिया था, इसे मैंने घिसा नहीं है। और अब मैं इसमें दो से तीन चम्मच besan डालूंगी और एक बार ये सारे मिश्रण को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मिश्रण मेरा मिक्स हो गया है। अभी मिश्रण बहुत गाढ़ा है, ये देखिए। अब मैं इसमें से दो चम्मच मिश्रण अलग निकाल के रखूंगी। इसकी भी मैं दिखाती हूँ आपको कौन सी डिश बनाऊंगी। आप khichdi को आ, कई वे में यूज कर सकते हैं। मैंने आपको दो तीन तरीका दिखाया है। अब इसमें मैं थोड़ा पानी डालूंगी। आ, इसका बैटर की बैटर ना आप जैसे भजिए का करते हैं उसी तरह से आप इसको कर लेंगे। और तेल को मैंने चढ़ाया एक तरफ कढ़ाई में, दूसरी तरफ मैंने तवा चढ़ा दिया है सिम गैस पे। और ये मैं पहले चेक करती हूँ तेल हुआ कि नहीं हुआ मेरा। ये थोड़ा सा डाल के देख लेंगे। ये पकौड़ी ऊपर आ रही है मेरी, तेल हो गया है। अब इसको बाहर निकाल लेंगे और बाकी अपनी पकौड़ियों को तल लेंगे। शेप्स आप अपने हिसाब से दे दीजिए, आपको बड़ा करना है या छोटा करना है, लेकिन इसकी छोटी-छोटी पकौड़ियाँ उतारेंगे ना, बहुत ही crispy करारी रहती है और बहुत ही टेस्टी रहती है। आपको ये सारी रेसिपी बनाएंगे जब आप ना, तो आपको लगेगा वाकई में सारी रेसिपी बहुत ही टेस्टी है। आपको बनाने के बाद ही पता लगेगा कि वास्तव में bachi hui khichdi से इतनी अमेजिंग dishes बन भी सकती है और आपका khichdi का इस्तेमाल इतना अच्छा होगा।
अभी हम इनको छेड़ेंगे नहीं, ये साइड साइड से हिला देंगे बस, क्योंकि besan कच्चे रहते हैं ना, फिर वो झरिए में सब चिपक जाते हैं। ये मेरे नीचे से हो गए थे, मैंने इनको सारी पकौड़ियों को पलट दिया है। अब सारी पकौड़ियों को एक साथ पलट देंगे और इन्हें गुलाबी होने तक तल लेंगे। ये मैंने प्लेट में ये सफ़ेद तिल लिया है, ये मैंने तिल को बिछा दिया था प्लेट में। और अब जो मैंने वो बैटर रखा था दो चम्मच, इनके मैंने दो रोल बना लिए हैं। कटलेट में आप चाहे टिक्की सेप दे सकते हैं या कटलेट दे दीजिए, जैसी आपकी मर्जी है। मैंने इन्हें कटलेट सेप दे दिया है और इन्हें थोड़ा चपटा करके ये तिल है, तिल पे एक तरफ इनको चिपका देंगे। ये ऐसे तिल के साइड में रख देंगे, जितना चिपकना होगा आपस में चिपक जाएगा ये। और इसे हम तवे पे रखेंगे। आप इस तरह से shallow fry करके भी खा सकते हैं, ये भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। दोनों तरह से ही आप इसका, इसको एंजॉय कर सकते हैं। ये दूसरे कटलेट को भी मैंने रख दिया है। ये बचे हुए तिल को हम ऊपर से डाल देंगे, थोड़े बच गए तो डाल दें, नहीं बचे तो कोई बात नहीं। अब साइड साइड से हम इनमें तेल डाल देंगे। ये कटलेट बहुत ही कम ऑयल में बन के तैयार होते हैं। इन्हें हम प्लेट से ढक देंगे ताकि भाप से ऊपर का वो अच्छी तरह से हो जाए। इधर देखिए मेरी पकौड़ियाँ कितनी अच्छे से crispy करारी हो गई हैं। अब इन्हें दो चार बार ऐसे ही अलट पलट कर देंगे ताकि एक बराबर इनका कलर आ जाए। ये इन्हें अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। देख के कोई नहीं कह सकता है कि ये khichdi से बनी हुई पकौड़ियाँ हैं, और खाने के बाद तो यकीन मानिए कोई भी आपसे नहीं कहेगा जब तक आप उसे नहीं बताएंगे। ये इतनी टेस्टी और इतनी अमेजिंग बनती है। अब ये थोड़ा सा मेरा घोल और बचा है, ये दूसरे बैटर को भी मैं डाल दूंगी इसमें। इतनी सी khichdi में मेरी इतनी सारी पकौड़ियाँ बनके तैयार हो गई हैं, दो प्लेट भर के। इधर मैं ये अपने कटलेट को भी एक बार पलट देंगे। ये साइड साइड से भी आप पकड़ के सेक सकते हैं। आप चाहे तो चिमटे की सहायता से भी इन्हें अलट पलट कर ले, साइड साइड से सेक ले। ये देखिए कितनी गुलाबी और कितनी सुंदर बन के तैयार हुई है कटलेट ये।
ये देखिए, बहुत ही गुलाबी, बहुत ही crispy करारी ये भी बनी है और बहुत ही कम ऑयल में बनी है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए, इन कटलेट को हम ये पकौड़ी की प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारी कटलेट और पकौड़ी की प्लेट रेडी है। ये दूसरा बैच भी पकौड़ियों का हम निकाल लेंगे। ये देखिए, कितनी गुलाबी बनी है और बहुत ही करारी है। यकीन मानिए, ये बहुत ही टेस्टी है। एक बार आप इसे बनाइएगा ज़रूर। ये इतनी सी khichdi में मेरी, ये देखिए, दो प्लेट भर के पकौड़ी तैयार हो गई है। ये देखिए, तैयार है हमारी khichdi से बने हुए ये डिशेस। ये अमेजिंग सा paratha, बटर और ये आलू टमाटर की सब्जी। ये बहुत ही सॉफ्ट पराठे बने हैं, ये देखिए। यकीन मानिए, एक बार आपने बना दिया तो बच्चे मांग मांग के खाएंगे। मेरे बच्चों से तो रहा नहीं गया, मैंने अपनी बेटी को पहला बाइट खिलाया। और ये लहसुन की चटनी है, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। ये चटनी भी बहुत ही टेस्टी बनी हुई है, इसकी लिंक मैं ज़रूर डालूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसको देखिएगा ज़रूर। और ये पकौड़ियाँ हैं। ये मैं एक आपको कटलेट तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए, बहुत ही सुपर टेस्टी crispy करारी बनी हुई है ये कटलेट और पकौड़ी दोनों ही। एक पकौड़ी को भी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, खा के कोई नहीं बोलेगा कि ये बची हुई khichdi से बनी हुई पकौड़ी कटलेट है। और ये पराठे, ये पराठे तो वाकई में बहुत ही टेस्टी है। एक बार आप बनाइएगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा।